क्वेश्चन नंबर फाइव कहता आपसे, Shri Garg run a dal mill. Last class हम लोग पढ़ चुके थे कि देखो क्वेश्चन नंबर फोर तक हम आपको बोले थे कि देखो अगर हम एक दाल मिल चला रहे हैं तो दाल बनाना और उसको बेचना ये तो मेरा बिजनेस है ही, ये मेरा मेन बिजनेस है। लेकिन उस बिजनेस के साथ साथ दाल के साथ साथ अगर हम भूसा भी बेच रहे हैं तो ये मेरे बिजनेस का पार्ट है, ये भी मेरे पीजीबीपी इनकम का पार्ट है। गलती से उसको अदर सोर्स समझने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर हम दाल के बदले एक चावल बनाने वाली कंपनी होते तो चावल किससे बनता है? धान से बनता है। तो जब आप धान से चावल तैयार करोगे तो धान के अंदर का जो हिस्सा होता है वो क्या होता है? चावल। लेकिन जो ऊपर का जो छिलका होता है उसको क्या बोलते हो आप? भूसा बोलते हो। तो अगर हम भूसा बेच दिए तो चावल बनाने वाली कंपनी के लिए चावल बेचना पीजीबीपी इनकम है, और चावल बनाने के साथ साथ अगर वो भूसा भी बेचता है तब भी वो उसका पीजीबीपी इनकम ही होगा। गलती से उसे अदर सोर्स समझने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो यहां पे भी देखो वैसा ही क्वेश्चन है। अगर ऐसा ही क्वेश्चन आता, बोलता हम एक आटा मिल है, तो आटा बनता किससे? गेहूं से। तो अगर उस क्वेश्चन में ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में वहां लिखा हुआ है सेल ऑफ वीट, है ना, तो सेल ऑफ आटा भी वही होगा। अगर वो आटे के साथ साथ चोकर बेचता है, खल्ली बेचता है, तब भी वो उसके पीजीबीपी इनकम में ही काउंट होगा, ना कि किसी और जगह पे। अगर वो सूजी भी बेचता है, अगर वो मैदा भी बेचता है, तो सब उसी प्रोसेस का पार्ट है, अलग से उसके लिए कोई प्रोसेसिंग नहीं करना पड़ता। तो आपको ध्यान रखना है कि हम आटा बेच दें, सूजी बेच दें, मैदा बेच दें, ये सब कुछ उस बिजनेस के लिए मेरा पीजीबीपी इनकम ही होगा। इसलिए इन चीजों को फोकस करके रखिएगा इस टाइप के क्वेश्चन में। समझ में आ गया बात? चलिए, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, जितना आप लॉन्ग क्वेश्चन पढ़े हो लंबा लंबा, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है, बहुत इजीएस्ट छोटा सा क्वेश्चन है, उलझना नहीं है इसमें। देखो सबसे पहले क्या बोला कि श्री गर्ग एक दाल मिल जो है वो चला रहा है। अब दाल मिल है तो दाल बेचना और दाल के साथ साथ जो बाई प्रोडक्ट है उसको भी बेच देना, ये इसके लिए पीजीबीपी इनकम ही होगा। हाँ, सेल ऑफ दाल के साथ साथ दाल से रिलेटेड जो आइटम्स है, है ना, हम उस आइटम को बेच रहे हैं तो वो पीजीबीपी है, लेकिन उससे अलग अगर हम कुछ और इनकम अर्न कर रहे हैं तब फिर वो पीजीबीपी इनकम में काउंट नहीं होगा। जरा देखते क्या लिखा है। Trading and profit and loss account बना करके आपको कुछ इस तरह से दिया हुआ है।
अब trading and profit loss account के साथ साथ इसमें भर भर करके आपके पास छह अलग अलग एडिशनल, छह अलग अलग एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब जैसे ही क्वेश्चन में जाओगे तो सबसे पहले हम हमारे फॉर्मेट पर चलते थे तो हम कॉलम ड्रॉ करते थे, तो हम सबसे पहले क्या लेते थे, net profit as per PL account. तो हम हमारे क्वेश्चन में लेंगे ये वाला net profit as per PL account, add कर लिए, लिख लिए। अब इसमें से हम माइनस करते थे इनकम जो पीजीबीपी इनकम नहीं है, ऐसे इनकम को हम यहां से क्या करते थे, माइनस करते थे। देखिए अभी तक क्वेश्चन में सिर्फ पीएल अकाउंट बना के देता था, इस क्वेश्चन में ट्रेडिंग भी दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी दिया हुआ है। ट्रेडिंग हो या पीएल हो, आपको सिर्फ क्वेश्चन को पढ़कर पहले ये देखना है कि इनमें से कौन सा ऐसा इनकम है जो मेरे बिजनेस का इनकम नहीं है। अगर आपको लगता है कि ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड या पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड कोई भी ऐसा इनकम है जो मेरे बिजनेस का इनकम नहीं है, तो हम पहले उसको नेट प्रॉफिट में से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। जरा देखिए तो है कि नहीं। सबसे पहले बोला सेल ऑफ पल्स, दाल बेचना, दाल बनाने वाली कंपनी के लिए दाल बेचना, ये तो पीजीबीपी इनकम है, मतलब इनकम अलाउड है, छोड़ देंगे। सेल ऑफ हस्क, घास फूस बेच दिए उसका, है ना। तो हम क्या पढ़े थे अभी, दाल और दाल के साथ साथ उसका भूसा बेचना भी क्या है, ये पीजीबीपी इनकम का ही पार्ट है, तो ये भी हो गया। क्लोजिंग स्टॉक मैचिंग कंसेप्ट की वजह से हम लिखते हैं ताकि मेरा ग्रॉस प्रॉफिट निकल जाए, तो क्लोजिंग स्टॉक ये मेरा इनकम नहीं होता है, तो इसको इग्नोर करिएगा। ग्रॉस प्रॉफिट ट्रेडिंग पीएल से ही ट्रांसफर होकर आया होगा, इसलिए इसको भी इग्नोर करो। लिखा है प्रॉफिट फ्रॉम वीट बिजनेस। अब प्रॉफिट फ्रॉम वीट बिजनेस, दाल का बिजनेस कर रहे थे लेकिन अचानक से लिख दिया वीट बिजनेस। हमको पता है कि ये दाल का इनकम नहीं है, ये गेहूं का इनकम है। लेकिन आप जरा ये सोचो, हम आटा चक्की नहीं चला रहे, हम दाल का बिजनेस कर रहे हैं, मतलब मेरा बिजनेस दाल का है, लेकिन दाल के साथ साथ हम गेहूं भी बेच लिया करते हैं। क्या ये पीजीबीपी इनकम के अलावे क्या ये अदर सोर्स में जाएगा? इनकम कौन सा, हेड ऑफ इनकम किसमें जाएगा? ये मेरा मेन बिजनेस दाल का है, लेकिन दाल के साथ साथ हम गेहूं भी बेच लेते हैं, तो क्या ये अदर सोर्स में हो जाएगा? तब भी ये कौन सा इनकम कहलाएगा? पीजीबीपी इनकम ही कहलाएगा। आपको फोकस इस बात पर करना है कि हम profit and gain of business and profession calculate कर रहे हैं, तो इस इनकम के अंदर वो आइटम है कि नहीं है। अगर पीजीबीपी का इनकम नहीं है, किसी और हेड का है, इन हेड्स ऑफ इनकम पांच है, इसमें पीजीबीपी का अगर इनकम है चाहे वो कैसे भी हो, चाहे पत्ती भी बेचोगे तब भी वो पीजीबीपी इनकम, तब भी उसको ले। हाँ, अगर पीजीबीपी के अलावे salary, house property, capital gain या अदर सोर्स, इन चार हेड का इनकम अगर दिखता तो हम उसको इनकम नॉट अलाउड मानते, तब हम उसको माइनस करते। लेकिन गेहूं बेचना मेरे बिजनेस का पार्ट है तो हम इसको पीजीबीपी इनकम में कंसीडर करेंगे। हाँ, ये अलग बात है कि वो दाल का बिजनेस नहीं, लेकिन है तो बिजनेस ना, मेरा ही तो बिजनेस है ना, मेरा ही तो इनकम है। इसके बाद क्या लिखा, income from commission of agency business. अब दाल के साथ साथ हम गेहूं भी बेचते थे और इसके साथ साथ हमारा एक एजेंसी भी था और उस एजेंसी से हमको कमीशन मिला। तो एजेंसी से कमीशन मिला तो एजेंसी बिजनेस किसमें आता है? पीजीबीपी में आता है। एजेंसी किसमें आता है? पीजीबीपी। एजेंसी समझते हो, है ना? तो एजेंसी बिजनेस से जो कमीशन मिला, मिल कमीशन रहा है, अगर सिर्फ लिखता कमीशन रिसीव तो यह अदर सोर्स इनकम में होता, लेकिन ये कमीशन मुझे कहां से मिला? एजेंसी बिजनेस से मिला। एजेंसी बिजनेस किसको कहते हो? किसी कंपनी का एजेंसी हम लिए, हम उस पर्टिकुलर कंपनी का गुड्स मार्केट में सेल करेंगे और जितना भी माल बिकेगा उस सेल पर मुझे उस कंपनी से क्या मिलेगा? कमीशन मिलेगा। इसका मतलब है कि ये मेरे लिए कौन सा इनकम में आएगा? ये बिजनेस से रिलेटेड इनकम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्योंकि ये कमीशन ब्रोकरेज नहीं है, ये कमीशन किस पर मिल रहा है मुझे? बिजनेस पर कमीशन मिल रहा है। एजेंसी बिजनेस से जो कमीशन मिलता है वो कमीशन हमारे लिए पीजीबीपी इनकम का पार्ट होता है। तो हम क्या करेंगे, इसमें से इनकम जो नॉट अलाउड है, ऐसा तुमको कुछ दिखा कि नॉट अलाउड वाला इनकम कुछ है? मतलब इसमें जितना भी इनकम है वो सब अलाउड है। तो जहां अलाउड है तो आपको कुछ नहीं करना है, तो खत्म कीजिए इधर, खत्म। हाँ, अब एडिशनल में अगर कुछ आ गया तो हम नहीं कर सकते, एडिशनल में आ सकता है। अब एक्सपेंसेस के साथ देखो, ओपनिंग स्टॉक अलाउड है, है ना? यानी अब हम ढूंढ रहे हैं कि कौन सा ऐसा एक्सपेंसेस है जो मेरे पीजीबीपी का एक्सपेंसेस नहीं है। अगर यहां कोई भी ऐसा एक्सपेंसेस जो पीजीबीपी का एक्सपेंसेस नहीं है, अगर यहां हुआ तो हमको उसको नेट प्रॉफिट के साथ अब क्या करना होगा, ऐड कर लेना पड़ेगा, क्योंकि वो मेरी प्रॉफिट को बढ़ा देगा। अब परचेज ऑफ ग्राम, वेजेस, ये सब तो अलाउड है। पेटेंट परचेज कर लिए, लास्ट क्लास भी हम लोग पढ़े थे कि देखो पेटेंट खरीद लेना ये हमारे लिए एक्सपेंसेस नहीं है। हाँ, इस पेटेंट पे जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो हमारे लिए अलाउड है। तो पेटेंट पर डेप्रिसिएशन का रेट पिछले क्लास भी पढ़े थे कि डेप्रिसिएशन एट द रेट कितना परसेंट, 25 पर एनम चार्ज किया था किस पे, पेटेंट पे। तो हम क्या करेंगे, देखो जो पेटेंट हम परचेस किए ये आइटम कितने का था, सात हजार, तो ये मेरे लिए नॉट अलाउड था। लेकिन इस सात हजार पे पच्चीस परसेंट जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो अलाउड था। तो हमको क्या करना पड़ेगा कि सात हजार रुपया नॉट अलाउड है तो ऐड करना पड़ेगा, लेकिन इस सात हजार पे पच्चीस परसेंट जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो अलाउड है, तो फिर उसको क्या करना होगा, माइनस करना होगा। यानी सात हजार को पहले जोड़ दो, फिर पच्चीस परसेंट अलाउड था तो उसको फिर क्या करो, घटा दो। उससे बढ़िया है कि हम एक काम करते हैं कि यहीं पर हम लिखेंगे पेटेंट, है ना, नॉट अलाउड वाला। इसमें क्या कीजिएगा, सात हजार में पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन माइनस कर लेंगे, कितना आएगा, सात हजार का पच्चीस परसेंट निकालना,
सत्रह सौ पचास आएगा पच्चीस परसेंट।
सत्रह सौ पचास आएगा। अब सात हजार में सत्रह सौ पचास हम क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे,
पाँच हजार दो सौ पचास।
पांच हजार दो सौ पचास। यानी आप ही सोचिए ना, सात हजार जोड़ते और सत्रह सौ पचास घटा लेते, उससे बढ़िया है कि सात हजार में सत्रह सौ पचास घटाकर जो बच जाए उसी को डायरेक्ट आप क्या कीजिएगा, एक्सपेंसेस नॉट अलाउड मान करके इसी पैसे को आप इस नेट प्रॉफिट के साथ क्या कीजिएगा, ऐड कीजिएगा। एक ही बार तो हमको एक बार जोड़ना और एक बार घटाना नहीं पड़ेगा, एक साथ एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए लिखा हुआ है मैनेजर सैलरी। मैनेजर कौन होता है, स्टाफ है कि नहीं है? अगर सैलरी होता पार्टनर का, सैलरी होता अगर ओनर का, तो वो चीज अलाउ नहीं होता। लेकिन यहां बोला सैल-, सैलरी किसका है, मैनेजर का है, तो मैनेजर ऑलरेडी एक स्टाफ है तो वो अलाउड है, ये एक्सपेंसेस की तरह ट्रीट होगा। ये stationery, travelling expenses, repair, insurance, overdraft पर इंटरेस्ट। ओवरड्राफ्ट पर इंटरेस्ट क्यों अलाउड होगा भाई? बिजनेस के लिए हम बैंक से सीसी लोन लिए होंगे, कैश क्रेडिट लिए होंगे, ओवरड्राफ्ट लिए होंगे, ताकि हम बिजनेस करेंगे। तो बिजनेस के लिए लोन लिए तो उस पर इंटरेस्ट भी क्या होगा, बिजनेस से रिलेटेड एक्सपेंसेस है, इसलिए अलाउड होगा। Office expenses, labour welfare expenses, compensation, लेकिन देखना होगा पहले कि नीचे में कुछ हिंट दिया है क्या कि ये कंपनसेशन किस बात का है। अगर ये कंपनसेशन वर्कर्स को दिया गया होगा, एम्प्लॉइज को दिया होगा, तब तो ये अलाउड है। लेकिन अगर ये कंपनसेशन कुछ और होगा तो पहले हमको देखना होगा एक बार हिंट में। फिलहाल अभी तक जहां तक हम पढ़े वहां तक हमारे हिसाब से ये सारा एक्सपेंसेस क्या है, अलाउड है अभी तक फिलहाल। अब नीचे आते हैं, मतलब अभी तक आप सिर्फ क्या किए कि नेट प्रॉफिट एक लाख पचास हजार चार सौ और उसमें से पेटेंट पर पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन माइनस करके पांच हजार दो सौ पचास रुपया ऐड कर दिए, बाकी तो और कुछ है नहीं मेरे पास।
देखो अब आगे जैसे ही अब आप यहां जाते हो, अब आपको कुछ कुछ हिंट दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो उस सारे हिंट को एक एक करके देख के चलना है। कहता आपसे first, gram of rupees 18,000 was purchase on 28 March. ये किसके बारे में बोल रहा है? Trading and profit loss account के डेबिट साइड में देखो ग्राम परचेज था ना, trading profit and loss account बनाया गया था कब? 20-21 का, मतलब 31 मार्च 2022 को ये खत्म हो गया होगा अकाउंट। पूरा 31 मार्च को जो हम ग्राम खरीदे थे टोटल 3,40,000 का टोटल, करा इस 3,40,000 में इस 18,000 के बारे में बात बोल रहा है। बोला जो ग्राम हम इस साल परचेज किए थे 3,18,000 या 3,80,000 जो भी था, बोला उसमें से बोला 18,000 का ग्राम वाज परचेज ऑन 28 मार्च, 28 मार्च को खरीदा गया था। कह रहा this amount is included in purchase, ऊपर में परचेज था अभी, बोला ये 18,000 रुपया, ये 18,000 रुपया ये ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका है किसके साथ? मेरे परचेज के साथ, मतलब कि हम करंट ईयर का परचेज शो किए। लेकिन कहता है आपसे but not included in stock, लेकिन फिजिकली अभी तक स्टॉक हमारे पास आया नहीं है। कहता है डिलीवरी रिसीव हुआ है, लेकिन कब? सेकेंड अप्रैल को। आप ही सोचिए 31 मार्च 2022 को आपका अकाउंट क्लोज हो चुका है और ये मार्च के बदले रिसीव कब हो रहा है? कहने के लिए आपको लग रहा है कि दो ही दिन बाद तो रिसीव हो गया, लेकिन ये दो दिन नहीं है मालिक, ये एक पूरा फाइनेंशियल ईयर ही क्लोज हो गया। अब आप सोचिए क्या करना चाहिए इसको, समझ रहे हो क्या बोल रहा है? परचेज देखे 3,40,000, आपसे क्वेश्चन में कहा गया कि ये 18,000 रुपया का माल जो हम परचेज किए थे ये trading and profit loss account के डेबिट साइड में हम शो कर दिए। ये 3,40,000 में 18,000 रुपया ये इसके अंदर क्या हो गया, इंक्लूड हो गया, मतलब एक्सपेंसेस हम चार्ज कर चुके। लेकिन ये वो एक्सपेंसेस 18,000 है जो हम चार्ज तो कर दिए, लेकिन एक्चुअल में फिजिकली माल मेरे पास अभी तक आया ही नहीं, पहुंचा ही नहीं। माल कब पहुंचा है? अगले साल पहुंचा। तो क्या इस साल माल पहुंचा? हमको पता है कि हम इलेवन क्लास में पढ़ते थे कि ऑर्डर कभी भी ट्रांजैक्शन नहीं होता है, पढ़े थे आप लोग? तो इसको ऑर्डर ही तो मानोगे ना कि हम ऑर्डर तो किए थे लेकिन गुड्स का डिलीवरी अभी तक हुआ नहीं, लेकिन हम गलती से क्या कर लिए, रिकॉर्ड कर लिए। इसका मतलब गलत रिकॉर्ड हो गया मेरे से। इसका मतलब कि इस 18,000 को एक्सपेंसेस नॉट अलाउड मानकर हमको इसको क्या करना होगा, ऐड कर देना होगा। तो ये अठारह हजार रुपया फाइनली ये पता चला कि ऐड कर लीजिएगा। तो पॉइंट नंबर वन खत्म हो गया। आते हैं अब सेकंड पे। अब कहता है office expenses, office expenses include rupees two thousand. देखिए ऑफिस एक्सपेंसेस यहां पे है ना, ऑफिस एक्सपेंसेस कितना खर्चा किए टोटल, अठारह हजार तीन सौ रुपया का ऑफिस एक्सपेंसेस हुआ। करा ऑफिस एक्सपेंसेस में दो हजार रुपया इस अठारह हजार तीन सौ में ये दो हजार रुपया क्या है, इंक्लूड है। और ये दो हजार रुपया खर्च कहां हुआ था, एक्सपेंसेस ऑन दीपावली। क्या बोला कि हम घर में पटाखा लेके चले गए, घर में दिया जलाए, दीपावली है तो कंपनी में, फैक्ट्रीज में, बिजनेस में, सोल ट्रेडिंग बिजनेस में, पार्टनरशिप फर्म में दीपावली मनाया था कि नहीं? दिया हुआ जलाओगे, साफ सुथरा करवाओगे, साफ सफाई होगा, मेंटेनेंस होगा, व्हाइट वॉशिंग होगा, इस तरह का खर्च मान सकते कि नहीं मान सकते? स्टाफ के बीच में मिठाई बांटे होंगे, किसी स्टाफ को गिफ्ट दिए होंगे, कुछ भी हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये जो दिवाली एक्सपेंसेस है दो हजार रुपया का, एक्चुअल में एक्सपेंसेस तो है, लेकिन ये एक्सपेंसेस क्या होता है, अलाउड एक्सपेंसेस होता है, ये नॉट अलाउड एक्सपेंसेस नहीं है, ये अलाउड एक्सपेंसेस है। और जब एक्सपेंसेस अलाउड है इसका मतलब चार्ज करना चाहिए, और चार्ज अगर हमको करना चाहिए और हम चार्ज कर चुके तो दिक्कत क्या है इसमें, फिर तो छोड़ देना पड़ेगा, इग्नोर करो उसको। इसका मतलब कि टू नंबर का कोई काम नहीं होगा, वन को हम माइनस करेंगे। आगे नंबर थर्ड करा Shri Garg is a manager himself. देखो कैसा घुमाया क्वेश्चन, बोला श्री गर्ग उस कंपनी में मैनेजर है खुद ही, खुद ही वो मैनेजर है, and receive a salary, he gives full time to the factory. ऊपर में आप मैनेजर सैलरी देखे थे, ये वाला देखो मैनेजर सैलरी तेरह हजार का था। बोला ये जो मैनेजर का सैलरी हम तेरह हजार दिए, इसको हम अलाउ मान लिए थे, इसको अलाउ आप कब मानेंगे, जब वो स्टाफ था। तो इस टाइम में हम स्टाफ मान करके उसको अलाउ कर दिए, और अब बाद में पता चलता है कि ये मैनेजर कोई और नहीं था, कौन था, वो खुद ही था मिस्टर गर्ग, जिसकी कंपनी है वो खुद ही मैनेजर है। इसका मतलब है कि आप जो प्रॉफिट होगा वो आपका होगा, मिस्टर गर्ग का होगा, और जो प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट पे आपको क्या करना होगा, टैक्स देना होगा। तो आप सैलरी में इनकम में दिखाओगे कि पीजीबीपी में इनकम दिखाओगे? तो ऐसे में ये इनकम आपके पीजीबीपी का इनकम होगा, ना कि वो आपकी सैलरी का इनकम होगा। क्योंकि आप मिस्टर गर्ग हैं और मिस्टर गर्ग का बिजनेस है और वो खुद अपने बिजनेस से सैलरी ले रहे हैं, तो ऐसे में वो पीजीबीपी इनकम में अलाउ नहीं है, इसलिए वो आप वहां से क्या करोगे, पहले उसको माइनस करोगे, हटाओगे उसको। तो हम इसको हटाने के लिए इस इनकम को भी यहां से क्या करेंगे, हम ऐड कर लेंगे। थर्ड नंबर हो गया। फोर्थ नंबर में अब थोड़ा असेट के बारे में कुछ कहा गया। देखो कह रहा assets of the factory wears as follow. बोला फैक्ट्री का बिल्डिंग है, मशीनरी है, जो लिख दिया कि एक अप्रैल से ही है। मतलब बोलना क्या चाह रहा जानते हैं कि जो मशीन है और जो बिल्डिंग है वो उस, वो कब से हमारे पास है, शुरुआत से ही है, बोलना चाह रहा है। ठीक है, इसका यूज कब होगा, जब हम डेप्रिसिएशन निकालना शुरू करेंगे तब उस समय उसका यूज होगा डेप्रिसिएशन में। बोल रहा है number five, depreciation on above assets is not charge in profit and loss account. यानी इन सब पर, बिल्डिंग पर, मशीन पर, जो भी था हम उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं किए हैं मेरे trading profit and loss account में। देखिए तो कहीं लिखा हुआ depreciation on building and machine, ऐसा कुछ भी। अब डेप्रिसिएशन आपके लिए अलाउड है कि not allowed है? अलाउड है, तो डेप्रिसिएशन चार्ज करना पड़ेगा अब हम लोगों को। तो डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे किस पे, किस पे? बिल्डिंग पर और मशीनरीज पर डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे। बिल्डिंग पर डेप्रिसिएशन का रेट होता है मालिक टेन परसेंट और मशीनरीज पर बिल्डिंग का चार्ज होता है फिफ्टीन परसेंट। तो ध्यान रखना होगा आपको। अब एक नोट यहां पे और आपको बना लेना होगा कि फैक्ट्री बिल्डिंग पर डेप्रिसिएशन ऑन बिल्डिंग कितना चार्ज करना है, At the rate ten percent per annum, और डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी चार्ज करना है at the rate fifteen percent per annum.
ten percent.
कहां से मिलेगा? तो इसके लिए रेफरेंस हम लोगों को लेना होगा डेप्रिसिएशन चैप्टर और IT act पे। ठीक है, तो ये डेप्रिसिएशन अलाउड कि not allowed? Allow है, तो डेप्रिसिएशन आपको सारा प्रॉफिट लॉस निकालने के बाद क्या कर लेना होगा, माइनस कर लेना, यानी इसका हेड कौन सा हो जाएगा, expenses allowed but not charge या रिकॉर्डेड, जो भी बोल सकते हो आप। तो इसको उसी वाले हेड में जाके क्या कीजिएगा, माइनस करिएगा। अब बात है कि भाई फैक्ट्री बिल्डिंग कितने का था, मशीन कितने का था, देखना पड़ेगा तभी तो चार्ज करोगे। देखिए तो फैक्ट्री बिल्डिंग कहीं नजर आ रहा है, देखते हैं नीचे दिया होगा,
नहीं सर, एडिशनल नहीं है, आप एडिशनल में ये तो
एडिशनल में है, मिसिंग है क्वेश्चन में, यहाँ
डेढ़ लाख और दो लाख
फैक्ट्री डेढ़ लाख।
ठीक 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 है, ठीक है, मतलब इसमें मिसिंग है, यही बोलना चाह रहा है। ठीक है, देखिए फैक्ट्री बिल्डिंग और मशीन पे डेप्रिसिएशन कितना चार्ज होता है, 10 और 15, याद रख लोगे, रेफरेंस लेना होगा आईटी एक्ट डेप्रिसिएशन चैप्टर। ठीक है, तो ये, ये फिलहाल यहां हमको याद रख लेना है कि इसमें 10 और 15% डेप्रिसिएशन चार्ज होगा। अब डेप्रिसिएशन तो चार्ज होना है, लेकिन कितने का होगा, तो यहाँ पे क्वेश्चन में हिंट दिया हुआ, इस क्वेश्चन में मिसिंग है, बुक में देख लीजिएगा कि कितने रुपए का असेट्स दिया हुआ है। तो वहां पे आपको फैक्ट्री बिल्डिंग कितने का दिया हुआ है, 1.5 लाख का, तो उस पर डेप्रिसिएशन लगा देना, और मशीन भी दिया हुआ 2 लाख का, तो उस पर डेप्रिसिएशन लगा देना, रेट हमको मालूम है, और ये अलाउड एक्सपेंसेस है, तो expenses allowed but not charge वाले टॉपिक में जाके माइनस कर लेना है। इसका लिखा है compensation paid for breach of contract, compensation दिया गया है किस बात के लिए, तो हमने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया इसलिए, ये बिजनेस से रिलेटेड एक्सपेंसेस है, इसको हम अलाउड एक्सपेंसेस मानते हैं। फाइन अलाउड नहीं होता, ध्यान रखिएगा। अगर लिखा रहेगा फाइन, सॉरी फाइन लिखा है, इंटरेस्ट लिखा है, तो ये सब अलाउड है। लेकिन अगर लिख देगा पेनल्टी, मतलब इनलीगल एक्टिविटी की वजह से आपको पेनल्टी भरना पड़ा है। पेनल्टी में और फाइन में डिफरेंस होता है। फाइन कब लगता है जानते हैं? जैसे मान लीजिए हम लोगों को टैक्स भरना था, समय पे नहीं भरे, डिले हो गया, तो फाइन लग गया। अब पेनल्टी मतलब क्या होता है? इनलीगल एक्टिविटी में पकड़े गए, तब आप पे क्या चार्ज किया जाएगा? पेनल्टी चार्ज किया जाएगा। तो अगर आप पे इंटरेस्ट लिखा रहेगा, फाइन लिखा रहेगा, कंपनसेशन लिखा रहेगा, तो ये सब अलाउड है। लेकिन जहां बोलते हैं पेनल्टी लग गया, मतलब तब वो अलाउड नहीं, क्योंकि वो इनलीगल एक्टिविटी में आप फंस गए। तो शब्दों को समझिएगा, उसकी मायाजाल को, बाकी क्वेश्चन में प्रॉफिट लॉस प्लस माइनस कर लीजिएगा। यानी इस पूरे क्वेश्चन का, इस पूरे क्वेश्चन का अगर ओवरव्यू लीजिएगा, क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले नेट प्रॉफिट लिखोगे। नेट प्रॉफिट में से इनकम के नाम पर एक भी इनकम ऐसा नहीं है जो नॉट अलाउड है, छोड़ देना। इसके बाद पेटेंट लिखा था, पेटेंट में 25% डेप्रिसिएशन माइनस करके हम ऐड कर लिए, और ऐड करने के बाद सीधे आ गए हम हमारे एडजस्टमेंट पे। अब जिसमें एडजस्टमेंट में आपको प्लस माइनस करने बोले, प्लस माइनस करिए, क्वेश्चन को खत्म कर दीजिए। हो गया क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 6 भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या बोला कि profit and loss account of a trader shows a net profit of rupees 3,38,000। देखो इस क्वेश्चन में ना ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बना के नहीं दिया हुआ है, कोई बात नहीं, और अच्छा मेरे लिए और आसान है।
Trading and profit loss account बनाकर नहीं दिया गया है, तो trading and profit loss account को इग्नोर कर दो, है ही नहीं तो क्या करोगे तुम। मतलब ना आपको क्रेडिट ढूंढना है इनकम अलाउड, और ना ही आपको एक्सपेंसेस ढूंढना है कि अलाउड कौन सा है नॉट अलाउड है, तुमको मेहनत नहीं करना है। अब नेट प्रॉफिट 3,38,000 रुपया दिया हुआ है after debiting the following items. इसमें मतलब ये 3,38,000 का नेट प्रॉफिट कब आया, ये सारा एक्सपेंसेस हम माइनस कर चुके, उसके बाद ये वाला आया। तो आपको क्या करना है सुनो, कि आप लिखोगे net profit as per PL account 3,38,000, ये 338 कब आया, ये सारा आइटम माइनस करने के बाद आया। अब आपको सिर्फ एक चीज ध्यान रखना है कि अगर इसमें से कोई आइटम, बार बार बोल रहे हैं, हाँ ध्यान रखिएगा जो बोल रहे हैं, क्योंकि अब ये ट्रेडिंग पीएल बना कर नहीं दिया हुआ, इसका कंसेप्ट अलग है। हम क्या बोले कि नेट प्रॉफिट 3,38,000 रुपया, three lakh thirty eight thousand rupees आपको दिया है, इसमें कोई ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस अकाउंट कुछ बनाया नहीं है, सिर्फ एक हिंट लिख दिया after debiting the following amount. तो पीएल अकाउंट में डेबिट करके दिया हुआ, क्रेडिट तो नहीं बोला, तो साफ साफ ये लिखा आफ्टर डेबिटिंग एंड क्रेडिट, ऐसा बोला जाता। तो हम समझते हैं कि इनकम को जोड़ने के बाद और एक्सपेंसेस को घटाने के बाद दिया हुआ। यहां सिर्फ बोला after debiting the following item. तो पीएल अकाउंट में डेबिट किसको करते हो, इनकम को, एक्सपेंसेस को। इसका मतलब कि ये सब डेबिट वाला पार्ट है, मतलब ये सारा आइटम कौन सा है, एक्सपेंसेस है। अब एक्सपेंसेस दो तरह का हो सकता है, एक एक्सपेंसेस अलाउड हो सकता है, एक्सपेंसेस नॉट अलाउड हो सकता है, दो ही हो सकता है। अगर एक्सपेंसेस अलाउड है, अगर एक्सपेंसेस अलाउड है तब तो उसको लिखने नहीं है, यानी इनमें से कोई भी ऐसा एक्सपेंसेस जो तुमको दिख रहा है जो अलाउड है, अलाउड है तो माइनस करना है, अब माइनस करना है तो माइनस करके ही तो दिया हुआ है, तो आपको उसको इग्नोर कर देना। यानी याद रखना है कि कोई भी एक्सपेंसेस जो अलाउड है उसको इग्नोर कर दो, क्योंकि उसको तो घटाना था, घटा के ही दिया हुआ तो तुम थोड़े ना कुछ करोगे, तो छोड़ देना। सिर्फ ध्यान रखना क्या कि एक्सपेंसेस जो अलाउड नहीं है, अगर आपको लगता है ऐसा, तो ऐसे आइटम को फिर क्यों घटाएंगे, तो हमको उसको एक्सपेंसेस जो नॉट अलाउड है उसको सिर्फ यहां हमको एक एक करके क्या करना है, ऐड कर लेना है। तो हमको सबसे पहले उसका लिस्ट देखना होगा कि आखिर कौन सा एक्सपेंसेस है जो अलाउड नहीं है, बस इतना ही तो काम करना है। देखिए तो इस क्वेश्चन में सबसे फर्स्ट आपको दिया है, बोल रहा payment of income tax 7,000 rupees and income tax proceeding expenses rupees 11,000। 7,000 रुपए का Income Tax, Income Tax कब दोगे, इनकम कैलकुलेट होगा उसके बाद टैक्स भरोगे।
कि पहले ही हम टैक्स, पहले ही हम टैक्स का पैसा माइनस करके फिर Income Tax निकालेंगे, ऐसा तो नहीं होगा। बोल रहा है सात हजार रुपया ये क्या है, ये सात हजार क्या है, Income Tax है, मतलब टैक्स अमाउंट है।
Income Tax
अच्छा, और ये ग्यारह हजार रुपया ये कौन सा एक्सपेंसेस है, प्रोसीडिंग एक्सपेंसेस, मतलब
प्रोसेस करने के लिए।
उसको प्रोसेस करने के लिए, उसका कैलकुलेशन के लिए, मतलब तुम अकाउंटिंग चार्जेस बोल सकते हो, समझ रहे हो बात। यानी यहां लिखा हुआ Income Tax प्रोसीडिंग एक्सपेंसेस, लगा क्या लिखा है Income Tax प्रोसीडिंग, मतलब मुझे कितना टैक्स पे करना है, इसका कैलकुलेशन कैसे करोगे, इनकम निकालोगे तब। इनकम निकालोगे मतलब कि trading profit and loss account बनाए होंगे, मतलब एक्चुअल में ये जो ग्यारह हजार है इसको तुम अकाउंटिंग चार्जेस कह सकते हैं कि नहीं कह सकते, कि हमको Income Tax देना सात हजार है, लेकिन ये सात हजार निकालने के लिए हमको कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा ना। हम general ledger, trial balance, trading PL ना जाने क्या क्या बनाए होंगे तब ना ये निकला होगा, तो भाई चार्ज तो कोई लेगा। तो ये मत देखिएगा टैक्स सात हजार और निकालने में ग्यारह हजार, अरे कैसे नहीं होगा, आप पूरे साल में इतना मेहनत कर रहे हो, एफर्ट लगा रहे हो, तो ज्यादा कम तो हो ही सकता है, उससे क्या मतलब है। कभी कभी टैक्स नील होता है तो फाइलिंग रिटर्न का पैसा देना होता है नहीं देना होता है, तो क्या बोलेगा टैक्स नील और फाइलिंग का दो हजार, तो भाई चार्जेस तो पे करना होगा। अब इन दोनों में से तुमको क्या लगता है कि कौन सा एक्सपेंसेस नॉट अलाउड होगा? अकाउंटिंग बिजनेस के लिए अलाउड है कि नहीं है, मतलब ये तो अलाउड एक्सपेंसेस है।
अलाउड है।
और Income Tax का पेमेंट कब करोगे, पहले इनकम कैलकुलेट करोगे फिर ना बाद में टैक्स पेड होगा। यहां क्या हो रहा है, पहले ही पेड कर दिए और बाद में इनकम निकल रहा तीन लाख अड़तीस हजार। आप बताइए, आप इन, इस इनकम पे टैक्स दोगे तो सही निकलेगा? सात हजार Income Tax माइनस कर दिए, आज सात हजार Income Tax माइनस करने के बाद बोले मेरा प्रॉफिट इतना है, अगर इस पैसे पे आप टैक्स दोगे तो गलत ना हो जाएगा, क्योंकि आप तो ऑलरेडी माइनस कर चुके हैं ना टैक्स। तो ये एक्चुअल में क्या है, आपका इनकम है। पहले इस सात हजार रुपया को इस इनकम के साथ क्या करोगे, ऐड करोगे, तो तुम्हारा इनकम क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। और जो इनकम आएगा आप उस पर ना टैक्स पे करेंगे, तो आप टैक्स पहले पेमेंट कैसे कर दोगे प्रोविजन। इसका मतलब है कि ये सात हजार रुपया आपके लिए क्या है, नॉट अलाउड है, तो इस आइटम को इसके साथ क्या करोगे, पहले ऐड कर लीजिएगा। तो एक चीज यहां से निकला। नंबर टू कह रहा interest on loan is taken for the payment of income tax rupees one thousand. अब सात हजार रुपया Income Tax हमको भरना था, उसके लिए हम लोन लिए जिस पर इंटरेस्ट हमको भरना पड़ गया। जब Income Tax ही अलाउड नहीं है तो इसको आप इंटरेस्ट दे रहे हो कहां से अलाउड हो जाएगा। तो ये भी आइटम क्या हो गया, डिसअलाउड, इसको भी क्या कीजिएगा, ऐड कर दीजिएगा। इसके बाद लिखा है जीएसटी अठारह सौ एंड इंटरेस्ट चार हजार for delay payment of GST. हम अभी पढ़े थे ना कि देखो जीएसटी हो, सेल्स टैक्स हो या किसी भी तरह का टैक्स हो, वो हमेशा क्या होता है, अलाउड होता है। और उस पर अगर इंटरेस्ट चार्ज हुआ है तो वो भी हमेशा क्या होता है, अलाउड होता है। फाइन लिखा हुआ है वो भी अलाउड होता है। लेकिन अगर आपसे लिख दे कि पेनल्टी दिए आप, तो उस केस में वो अलाउड नहीं होता, क्योंकि वो normal course of business, normal activity business का नहीं है, तो उस केस में वो not allowed हो जाता। It means 1800 GST पे किए, 1800 लेट पेमेंट हो गया, उसकी वजह से इंटरेस्ट लग गया मेरा 4000 का, और है ना, तो इसका मतलब कि ये वाला हमारे लिए क्या हो गया, अलाउड है कि not allowed है। तो ऐसे में इसको क्या कीजिएगा, ऐड कर ले, अलाउड है तो क्या करोगे, इग्नोर कर लो। तो इसको क्या करना है आपको, कुछ करना नहीं। अब देखिए क्या लिखा, cash payment to a creditors अट्ठाईस हजार रुपया। अब यहां से रिलेटेड रूल समझना। अगर कैश पेड हुआ है टेन थाउजेंड रुपीज, है ना, और मोर, यदि दस हजार रुपया या उससे ज्यादा का पेमेंट अगर हमने हमारे क्रेडिटर्स को किया, लेकिन कैसे पेमेंट होना चाहिए, कैश में अगर पेमेंट हो रहा है, तो Income Tax डिपार्टमेंट उसे not allowed expenses मानता है। ऐसे एक्सपेंसेस का कोई भी आपको डिडक्शन यानी ऐसे एक्सपेंसेस को आप माइनस नहीं कर सकते, वो not allowed होता है। इसलिए जब कभी भी आप कंपनी में काम करेंगे ना, आपका सैलरी दो हजार ही क्यों ना हो, आप कंपनी के एक एम्प्लॉय को चाय क्यों ना पिलाते हो, आप कंपनी से स्टेशनरी, कंपनी स्टेशनरी क्यों ना खरीदता हो, कंपनी हर पेमेंट देखिएगा, कंपनी हर छोटा और बड़ा पेमेंट या तो वो चेक से करेगा या तो फिर वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के थ्रू करेगा, लेकिन कभी भी वो आपको पेमेंट कैसे नहीं करेगा, कैश नहीं करेगा। नुकसान क्या है सुनो, अगर हम कैश पेमेंट कर दिए, कैश पेमेंट कर दिए तो Income Tax डिपार्टमेंट उसको क्या करता है, अलाउ नहीं करता। यानी जहां आप पेमेंट कैश में किए, मतलब वो एक्सपेंसेस क्या हुआ, अलाउ नहीं हुआ। अब एक्सपेंसेस अलाउड नहीं होगा तो तुम्हारे इनकम को वो क्या करेगा, बढ़ा देगा। और जहां इनकम बढ़ गया तो तुमको टैक्स क्या करना होगा, ज्यादा पे करना पड़ेगा। आप बताइए, कंपनी आपको सैलरी भी पे करे और ऊपर से आपका टैक्स खुद भरे, मतलब समझ रहे हो? अगर हम कंपनी है, आप मेरे एम्प्लॉय हो, हम आपको पूरे साल का सैलरी कैश में दे दिए, समझ गए बात? मान लीजिए कि पांच लाख का सैलरी था, हम आपको कैश में दे दिए, या आठ लाख का सैलरी हम आपको कैश में दे दिए।
अब हम आपको सैलरी कैश में दिए तो आपके लिए वो सैलरी इनकम है, क्योंकि अब आपको सैलरी कैश में मिला तो टैक्स चोरी होने का पूरा चांस है, क्योंकि सैलरी आपको कैश में मिला, आपका इनकम तो दिखेगा ही नहीं, तो आप अपनी सैलरी इनकम पे टैक्स तो दिए नहीं होंगे। और हम क्या किए, अपनी कंपनी के ट्रेडिंग पीएल के डेबिट साइड में एक्सपेंसेस बोल के दिखा दिए, तो तुम भी टैक्स देने से बच गए। और कंपनी अगर हम हैं तो हम एक्सपेंसेस दिखा दिए तो मेरा प्रॉफिट भी क्या हुआ, कम हुआ, और हम भी टैक्स देने से बच गए। तो एम्प्लॉय को भी मजा, कंपनी को भी मजा। नुकसान किसको हुआ, गवर्नमेंट को नुकसान लग गया कि उसको जो टैक्स मिलना था मिला ही नहीं। इसलिए गवर्नमेंट ने रूल क्या बनाया कि दस हजार तक से नीचे का जो एक्सपेंसेस है वो अलाउड है, लेकिन दस हजार से ऊपर का अगर आप एक्सपेंसेस कैश में पेमेंट कर रहे हो, बोला एकदम देंगे नहीं अलाउड। अब इससे फायदा क्या होगा, इस रूल से फायदा क्या होगा कि जो कंपनी अपने एम्प्लॉय को कैश में सैलरी दे देता होगा, वो कैश में सैलरी नहीं दे करके वो कैसे देगा, वो चेक में सैलरी देगा। क्यों देगा? क्योंकि अगर हम आपको चेक से सैलरी दे रहे हैं तो आप अपना सैलरी इनकम छुपा का, छुपा पाओगे नहीं, तो आपको आपके इनकम पे टैक्स भरना पड़ेगा, यानी आप अपने इनकम, सैलरी इनकम पे टैक्स भरो सरकार को। अब मेरे लिए फायदा क्या होगा कि अब हम उसको अपने ट्रेडिंग पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में सैलरी बोल करके हम उसको जगह दे सकते हैं, क्योंकि वो अलाउड है। और जहां सैलरी पे कर दिए तो मेरा प्रॉफिट क्या होगा, अब घट जाएगा, और घटी हुई प्रॉफिट पे हमको टैक्स देना पड़ेगा। तो फायदा ये हुआ कि एम्प्लॉय का इनकम है, एम्प्लॉय समझे, हम क्यों लॉस भरे, हम अपने इनकम को डिडक्शन में दिखा सकते हैं। यहां देखिए क्या हुआ, समझ रहे हो बात? क्योंकि मेरा मतलब सिर्फ क्वेश्चन समझाना नहीं कि इतना थोड़ा समझा दिए बस काम खत्म, इतना तो भी दो मिनट में हो चुका होता। तो हमको ये भी समझना है कि आखिर एक्सपेंसेस नॉट अलाउड है, आखिर कैश पेमेंट तो आखिर क्यों नहीं है अलाउड। किसी को दिक्कत है, नहीं समझ में आया तो बोलिएगा। हाँ, तो देखो कैश पेड हुआ है दस हजार या उससे ज्यादा, तो ऐसे एक्सपेंसेस को income tax department अलाउ नहीं करता। कितना नहीं करता? जितना पेड किया होगा पूरा फुल, कोई एग्जेम्पशन नहीं। ऐसा मत समझिएगा। यहां देखिए कैश कितना पेड हुआ है, कैश पेड हुआ है कितना, अट्ठाईस हजार। ये मत सोचिएगा दस हजार तक ना अलाउड है, तो दस हजार से ऊपर कितना हो गया, अठारह हजार, तो अठारह हजार नॉट अलाउड नहीं मानना है। दस हजार से ऊपर आप पेड किए ना, पूरा ही नॉट अलाउड होगा। ये नहीं कि दस से ऊपर वाला, ऐसा कोई स्कीम नहीं है। अगर आपने क्रेडिटर्स को अट्ठाईस हजार रुपया कैसे पेड किया, कैश में पेड किया, मतलब ये पूरी तरह से क्या हो जाएगा, नॉट अलाउड हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट ये नॉट अलाउड हो जाएगा। तो इस पूरे इनकम को नेट प्रॉफिट के साथ क्या कीजिएगा, ऐड कर लीजिएगा। अब ऐड करने से क्या हुआ, देखिए ये टैक्स, ये पेमेंट अट्ठाईस हजार हमने किसको दिया था, तो इस इनकम पे टैक्स किसको चुकाना होता? क्रेडिटर को चुकाना होता। लेकिन क्रेडिटर को चूंकि हमने दे दिया कैश, तो वो टैक्स चोरी कर सकता है। तो एक काम करो, अगर वो टैक्स चोरी कर लिया तो उसके बदले तुम भरो। क्यों? क्योंकि अब आप तो इसको अलाउ नहीं दिखा सकते। अलाउ नहीं दिखाओगे तो ये अट्ठाईस हजार आपको नेट प्रॉफिट के साथ क्या करना होगा, अब ऐड करना पड़ेगा। और जैसे ही ऐड करोगे तो तुम्हारा प्रॉफिट क्या होगा, बढ़ जाएगा। अब क्रेडिटर के बदले तुम भरो टैक्स। इसीलिए देखिएगा कि दूसरे का टैक्स हम क्यों भरे, इसलिए कंपनी तुमसे दो रुपए भी रखेगी उधार ना, तो आपको उसका पेमेंट ऑनलाइन करेगी या फिर वो आपको उसका चेक इश्यू करेगी। लेकिन कभी भी आप देखिएगा वो कैश अलाउ नहीं करता। तो आप बोलेंगे सर ये दस हजार का लिमिट क्यों है, ये भी नहीं होना चाहिए था। देखो सरकार डेमोक्रेटिक सिस्टम में चलता, तानाशाही तो नहीं ना है हमारे यहाँ। सरकार को पता है कि कुछ ऐसे एक्सपेंसेस हैं, कुछ ऐसा खर्च है जिसका पेमेंट कैश में ही होता है, वहां चेक या ऑनलाइन सोर्स चलता ही नहीं है। तो तुम क्या करोगे? जैसे सपोज कीजिए ऑटो भाड़ा हम दे रहे हैं, आज थोड़ा टेक्नोलॉजी, आज के टाइम पे टेक्नोलॉजी थोड़ा एडवांस हो गया है, लेकिन क्या आप मानते हैं कि हर जगह ऑनलाइन और चेक चलता है? रेलवे में आप टिकट कटा रहे हैं, जनरल टिकट, तो जनरल टिकट भी ऑनलाइन कट सकता है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन नहीं जाना चाहते, आप ऑफलाइन जाना चाहते हो, तो कैसे करोगे? टिकट काउंटर पर ऑनलाइन सिस्टम है, चेक अलाउड होता है, तो वहां तो कैश लेना होगा। ठेला भाड़ा, रिक्शा भाड़ा, ऑटो भाड़ा नहीं। बाजार में गए रिफ्रेशमेंट में, अब कोई आपको कंपनी कहीं भेजा था, अब आपको भूख लग गया किसी होटल में, क्या पता कहाँ चलता नहीं चलता। तो कुछ हद तक गवर्नमेंट को पता है कि कुछ एक जगह ऐसा होगा जहां कंपनी चेक इशू नहीं कर पाएगी। तो ऐसी स्थिति में भाई हर जगह तो चेक नहीं चलेगा, कुछ तो चलेगा। तो जहां चेक चल, जहां चेक नहीं चल रहा है वहां आपको एक लिमिट दिया गया कि दस हजार रुपए तक आप खर्च कर सकते हो। समझ गए बात? इसलिए वो दस हजार तक का लिमिट रखा गया है। आगे देखिए क्या लिखा है, कह रहा म्युनिसिपल टैक्स अठारह सौ रुपए हम पे किए, one third portion of the house is used for the business and half portion is used for self residence and remaining portion is let out. सिर्फ आपको फोकस इस पे करना है कि हाउस प्रॉपर्टी में कितना है और पीजीपी पे में कितना इनकम है। आप याद कीजिए हाउस प्रॉपर्टी में एक रूल पढ़े थे हम लोग, मेरे खुद का घर है और अगर हम खुद के घर में खुद का बिजनेस कर रहे हैं तो वो हाउस प्रॉपर्टी चैप्टर में टैक्सेबल नहीं होता था। याद आया? देखो क्या बोला, बोला है एक घर है पूरा बड़ा, म्युनिसिपल टैक्स 1800 हम टोटल पे किए, मतलब इस पूरे घर का म्युनिसिपल टैक्स है आपके पास 1800। कहता है उसमें से 1/3 portion of the house is use for the business. इसका मान लीजिए 1/3 यूज करते हो आप, किसके लिए यूज करते हो? बिजनेस के लिए। तो बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो तो ये हाउस प्रॉपर्टी में आएगा कि पीजीबीपी में? तो ये पीजीबीपी इनकम में आता है। हम लोग पढ़े थे कि घर किराए पे लगाए रहने के लिए, घर किराए पे लगाए दुकान के लिए, फ्लैट लगा दिए, बंगलो लगा दिए, अगर आप उसको किराए पे लगा रहे हो तो वो हाउस प्रॉपर्टी में आता है, चाहे वो दुकान हो, चाहे वो मकान हो, चाहे वो कुछ भी हो। अगर उसी दुकान को खुद के बिजनेस या profession के लिए यूज करते हैं, मेरा बिल्डिंग मेरे ही में हम profession यूज कर रहे हैं, मेरे बिजनेस मेरी मेरे बिल्डिंग में हम बिजनेस कर रहे हैं, तो वो हाउस प्रॉपर्टी में नहीं आता था, उस समय हम इग्नोर करते थे उसको। तो अब पीजीबीपी पढ़ रहे हो ना, तो भाई इसमें तो टैक्सेबल होगा। और अगर हम सेल्फ ऑक्यूपाइड खुद के रहने के लिए यूज करते थे तो टैक्सेबल होता ही नहीं था। तो तुमसे आपको बोला गया कि पूरी बिल्डिंग का म्युनिसिपल टैक्स हम 1800 पे करते हैं, जिसमें से 1/3 पोर्शन जो है हाउस का वो यूज होता है किसके लिए? बिजनेस के लिए होता है। मतलब हमको 1/3 वाला ही तो लेना है, बाकी का हाफ पोर्शन यूज होता है किसके लिए? सेल्फ रेसिडेंस के लिए, और बाकी जो रिमेनिंग पोर्शन होता है किसके लिए? तो आप ही सोचो कि अगर हम let out करेंगे तो हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा, अगर हम सेल्फ ऑक्यूपाइड करेंगे तो किस में जाएगा? हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा। तो इसका मतलब हमको फोकस किस पे करना है? 1/3 पे तो करना है ना, तो बाकी तुमको क्या मतलब है? तब इसका करेंगे क्या सर? तो बात समझो करना क्या है। फाइनली हम लोगों को यह करना है कि 1800 रुपया म्युनिसिपल टैक्स भर रहे हैं तो 1800 में 1/3 है ना, यानी 1800 का 1/3 ये अलाउड है, किसमें? पीजीबीपी में अलाउड है। तो 1800 का 1/3 मतलब कितना? 600 हो गया अलाउड। तो अलाउड को तो हमको कुछ करना ही नहीं है, not allowed या डिसअलाउड ना हम प्लस करेंगे। तो 1800 में 600 अलाउड, तो not allowed कितना? 1200। तो आपको क्या करना होगा कि इस वाले पॉइंट में आपको 1200 रुपया म्युनिसिपल टैक्स जो होगा वो not allowed बोल करके आपको क्या करना होगा, माइनस कर लेना। 1/3 अलाउड है तो 2/3 अलाउड नहीं है, तो 1800 का 2/3 निकाल लेना, डायरेक्ट निकल जाएगा not allowed, उतना मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगा।
इसके बाद है income tax rupees 750 accrued during the previous year is not recorded in profit and loss account. पिछले साल 750 रुपए का Income Tax हम, है ना, अक्रूड था, मतलब पेबल था कि नहीं था? 750 रुपए का Income Tax पिछले साल में हम अक्रूड लिखे थे, है ना, previous year is not recorded और इन द पीएनएल अकाउंट। पिछले साल अक्रूड था तो इस साल का क्या होगा, एक्सपेंसेस होगा, तो हमको चार्ज करना था, तो हम चार्ज नहीं किए, नहीं किए तो अब करना पड़ेगा तुमको।
लेकिन
क्या कीजिएगा, इसको ऐड कर लेना मालिक इस आइटम को, क्योंकि Income Tax अक्रूड है, Income Tax ना अक्रूड है।
वो इनकम है
income of rupees seven hundred, sorry income है सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का जो पिछले साल अक्रूड था। Income Tax किस बेसिस पे चलता है, अक्रूवल बेसिस पे चलता है। अगर पिछले साल का इनकम है तो इस इनकम पे टैक्स हम पे कर चुके होंगे, कब, पिछले साल पे कर चुके होंगे, तो क्या करेंगे, इस साल फिर से भर दें, तो इसको क्या करोगे, नॉट अलाउड करो। और अगर हम कैश बेसिस मानते हैं तो पिछले साल के इनकम पे टैक्स हमको कब देना था, पिछले साल देना था, अभी क्यों दे हम फिर तब। तो दोनों ही सिचुएशन में तुम अक्रूवल मानोगे या अक्रूड मानोगे, इस 750 रुपीज को ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे लिए क्या दिखा रहा है, इनकम है, एक्सपेंसेस नहीं है। ऊपर में बोल दिया डेबिट और लास्ट में क्या दे दिया मेरा, इनकम दे दिया बोल करके, मतलब ये डेबिट का पार्ट नहीं है, कौन सा पार्ट है, क्रेडिट वाला पार्ट है, ठीक है। तो इस आइटम को भी क्या करोगे, इनकम तो है लेकिन नॉट अलाउड है, क्योंकि वो ऑलरेडी हम इस पे पेमेंट कर चुके हैं, तो इस पैसे को भी उठा के यहाँ से क्या करना, प्लस कर लेना। बाकी और तो कुछ है नहीं, अच्छा है प्रॉफिट एंड लॉस करा है, करा आपसे aforesaid net profit include rupees 3000 for recovery of old bad debts which were disallowed by the income tax officer in the past year. देखिए क्या बोला, बोल रहा एक 3000 रुपए का बैड डेट्स मेरा रिकवर्ड हुआ था। बोल रहा एक अफोरसेड नेट प्रॉफिट इंक्लूड किए थे 3000 रुपए का हम रिकवरी किए थे old bad debts which were disallowed by the income tax officer by past year. 3000 रुपए का एक बैड डेट्स था जो रिकवर हो गया, उसको आप कहां दिखाए होंगे, <coughs> इनकम में कि एक्सपेंसेस में?
इनकम में।
इनकम में दिखाए होंगे। इनकम में दिखाए होंगे तो आपका जो इनकम है वो क्या हो गया होगा, इंक्रीज हो गया होगा। इंक्रीज हो गया होगा तो उस बढ़ी हुई इनकम पे आप टैक्स पे कर चुके होंगे।
जी।
लेकिन अब कह दिया कि वो इनकम क्या था, अलाउड नहीं था। बोल रहा ना, इसका मतलब है कि पहले आप टैक्स भर चुके, लेकिन अब पता चला कि उस इनकम पे टैक्स हमको तो देना ही नहीं था, तो नहीं देना था तो अब तुम्हारा इनकम क्या करना होगा, घटाना पड़ेगा। तो इस आइटम को इसमें से क्या कर लीजिएगा, माइनस कर लीजिएगा। समझ रहे हो बात क्या बोल रहे हैं? पिछले साल बैड डेट्स रिकवर हुआ, रिकवर हुआ तो हमको लगा कि भाई बैड डेट्स रिकवर हुआ तो मेरा इनकम है, इनकम है तो टैक्स भर दिया। बाद में पता चलता है कि वो इनकम आईटी डिपार्टमेंट ने क्या किया, डिसअलाउड कर दिया। तो इसका मतलब है हम फ्री फोकट में टैक्स पे कर दिए। इसका मतलब है कि वो टैक्स अब हम क्या करेंगे, कम कर लेंगे। तो इसको क्या कर लीजिएगा, अब नॉट अलाउड मान करके माइनस कर लेना। मतलब हम ये समझे कि ऊपर से नीचे तक पूरा आइटम ऐड कर लेना एक को छोड़कर, और एक आइटम क्या कर लेना है यहाँ पे माइनस कर लेना है, बस काम खत्म हो गया।